मंजिलों ने हौसलों से कहा तेरे बस की बात नहीं, मंजिलों ने हौसलों से कहा तेरे बस की बात नहीं, हौसलों ने मंजिलों की आंखों में आंखें डाल के बोला चल झुट्टी तेरी इतनी औकात नहीं। हेलो दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी प्यारे दोस्तों का LAST EXAM के youtube channel पर। आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। एक बार सभी प्यारे दोस्त जल्दी से जल्दी लाइव जुड़ जाइएगा। उसके बाद जो अपना जो होमगार्ड का जो सेशन चल रहा था, टॉप जो 40% अपन लोग करने वाले हैं, जीके जीएस करंट वगैरह सब कुछ का निचोड़ कर देंगे, सबका सुफड़ा साफ कर देंगे। अब की बार एक बार क्लास को दबा के आप सभी लोग शेयर कर दीजिए। जिस दिन जिन जिन लोगों ने क्लास को शेयर नहीं किया है अपने अपने टेलीग्राम चैनल पर, अपने अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स पर, क्योंकि आप लोगों का भी सपोर्ट होना चाहिए। और युवा हो और तुम तो मेरे मांझी हो, जब तक तोड़ोगे नहीं तब तक छोड़ने वाले भी तुम नहीं हो। तो चलिए दोस्त क्लास की शुरुआत कर देते हैं। यहाँ पर जुड़ चुके हैं मेरे साथ निक्की नेगी जी जुड़ चुकी हैं, हेलो सर, बिल्कुल hello. Himanshu ji hello, Indian army lover जय हिंद भाई। सर भर्ती होगी ना पक्का? 101% लिखवा के ले लो दोस्त, भर्ती आपकी होगी। हाँ थोड़ा सा लेट हो सकता है लेकिन भर्ती 101% होगी, कोई कोई संकोच वाली बात नहीं है इसमें। बिल्कुल इंडियन आर्मी लवर भाई जय हिंद। गौरव गौरव भाई हेलो। चलिए क्लास की शुरुआत कर देते हैं लाडले यहाँ पर। और क्लास शुरू करने से पहले आप लोगों को लिए मैं एक छोटी सी बात बता दूं, अगर आप लोगों ने अभी तक ये जो बैच है ये परचेज नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, 520 नहीं मात्र, अरे मात्र 350 रुपए में आपको जो ये बैच है कंप्लीट मिल जाएगा। LAST EXAM के जो जो हमारा LAST EXAM का एप्लीकेशन है, आप सभी का जो एप्लीकेशन है वहां पर मिल जाएगा होमगार्ड बैच। बिल्कुल एक जीरो से हीरो वाला बैच रहेगा, बिल्कुल थियोरेटिकल सब कुछ खोल के सब कुछ खोल देंगे अब की बार। चलिए हाँ हेलो सर कुछ अच्छा बताओ। अच्छा ही बता रहा हूँ भाई, मैं मैं बुरा कब बता रहा हूँ, मैं तो अच्छा ही बता रहा हूँ दोस्त। अरुण संजय भाई कह रहे हैं सर इस क्लास को पढ़ने के बाद कुछ और तो पढ़ने की जरूरत नहीं। कोई ज़रूरत नहीं है दोस्त, क्योंकि इस क्लास में टॉप जो जो पिछले जो प्रीवियस ईयर एग्जाम के जो प्रश्न आप लोगों के पूछे गए हैं, चाहे वो किसी भी एग्जाम के हो, चाहे Delhi police का हो, चाहे डीएसएसबी का हो, चाहे वो चाहे वो एसएससी जीडी का हो, या फिर अन्य जो भी स्टेटों के जो एग्जाम है वो प्रश्न मैं यहाँ पर लेके आता हूँ, जो चुनिंदा जो प्रश्न है जो पूछे जा सकते हैं, है ना। चलिए दोस्त बिना किसी देरी के क्लास की शुरुआत कर देते हैं लाडले। और आज का जो पहला प्रश्न है ये रहा आप लोगों की मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। देखिए भाई पहला प्रश्न क्या कहता है लाडले कि इनमें से क्या रिक्टर पैमाने पैमाने से मापा जाता है। भाई साहब बताइए रिक्टर पैमाने से क्या मापा जाता है? पवन शक्ति, रेडियोधर्मी का स्तर, महासागर की गहराई या फिर भूकंप। तो लाडले आप लोग याद रखेंगे आज के बाद कि भैया रिक्टर पैमाने से क्या मापा जाता है? अरे भूकंप की भूकंप के बारे में जानकारी मिलती है रिक्टर पैमाने से। नेक्स्ट चलेंगे, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो, अपने देश की आन बान शान इसरो, इसरो द्वारा विकसित पहला सैन्य संचार उपग्रह निम्नलिखित में से कौन सा था? यानी कि इसरो ने जो फर्स्ट टाइम पहली बार जो सैन्य संचार उपग्रह लॉन्च किया था तो वो कौन सा है लाडले? Aryabhata, Rohini R S one, Apple या फिर रुक्मणी? बताइए। सर मैं जॉब करता हूं और मैंने दिल्ली होमगार्ड में फॉर्म भर रखा है, सर मैं तैयारी कैसे करूं और मैं दिल्ली में रहता हूं। दोस्तों तैयारी करने के लिए मैंने अभी आपको बताया, ये क्लास आप कंटिन्यू लीजिए। इसके अलावा आप जो है हमारे साथ एप्लीकेशन में भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। गारंटी देता हूं इससे बढ़िया जो जो कंटेंट है आपको कहीं नहीं मिलेगा, चाहे आप सर्च करके देख लो, पहले देखो फिर विश्वास करो, है ना। चलिए दोस्तों बिल्कुल हेलो सर, सभी को हेलो। तो यहां पर मैं बात करूं कि जो पहला सैन्य संचार उपग्रह था वो कौन सा है भैया, तो वो हो जाएगा आप लोगों के रुक्मणी। कौन सा होगा लाडले? रुक्मणी हो जाएगा, है ना, रुक्मणी हो जाएगा। और इस रुक्मणी को क्या कहा जाता था, तो याद रखिएगा जी सेट सेवन। इस रुक्मणी को क्या कहा जाता है भैया? जी सेट सेवन भी इसका अन्य नाम है, उपनाम है। अगली बात करूं कि भैया इसे जो है लॉन्च कब किया गया था, काफी बार पूछ लिया जाए तो याद रखिएगा 30 अगस्त सन 2013 के अंदर, 30 अगस्त सन 2013 में क्या किया जाता है, इसे लॉन्च किया जाता है। नेक्स्ट मैं बात करूं लाडले यहां पर कि आर्यभट्ट के बारे में, आर्यभट्ट जो है अपने भारत का प्रथम उपग्रह था। आर्यभट्ट जो था अपने भारत का प्रथम उपग्रह था जिसे सन 1975 में लॉन्च किया जाता है। आर्यभट्ट जो था अपने भारत का प्रथम उपग्रह था जिसे जिसे सन 1975 में लॉन्च किया जाता है। एक सेकंड, यहां पर कोई टेक्निकल इशू हो गया है, एक सेकंड चालू रखिएगा दोस्त आप लोग, ठीक है। हाँ अब ठीक है भाई, है ना, बिल्कुल अब ठीक है दोस्त। हाँ थोड़ा सा टेक्निकल इशू हो गया था, कोई समस्या होते है ना, कोई बात नहीं, समस्या का आना पार्ट ऑफ लाइफ है और उन्हें फेस करना आर्ट ऑफ लाइफ है। चलिए, आ जो रोहिणी आर एस वन है, अगर रोहिणी आर एस वन की अगर मैं यहां पर बात करूं, इसे कब लॉन्च किया जाता है, तो भैया याद रखेंगे 1980 में किया जाता है। और यहां पर एप्पल, एप्पल को कब लॉन्च किया जाता है, 1981 में इसे लॉन्च किया जाता है। ये जो तीनों बातें हैं आप लोग जरूर से याद रखेंगे अपने माइंड के अंदर, ठीक है दोस्त। चलिएगा नेक्स्ट बात करेंगे ये भारत में सबसे दक्षिणी बंदरगाह किस राज्य में मौजूद है। एक बहुत ही प्यारा सवाल और बहुत ही बेहतरीन सवाल, ये है मेरा भारत महान। ये क्या है? मेरा भारत महान। और पूछा गया है कि सबसे अंत में, सबसे लास्ट में, सबसे नीचे, सबसे दक्षिणी में अरे कौन सा है, तो भैया कौन सा हो जाएगा? तो याद रखिएगा तमिलनाडु का है एक, तमिलनाडु का एक बंदरगाह है, सॉरी तमिलनाडु के कुछ बंदरगाह है जो कि कहां पर है आप लोगों के, जो सबसे दक्षिणी में मौजूद है। अब भैया तमिलनाडु के कौन कौन से हैं तो वो भी बताना एक बार। तो देखो तमिलनाडु के कौन कौन से बंदरगाह हैं। पहला लिखिएगा चेन्नई बंदरगाह, पहला लिखिएगा चेन्नई बंदरगाह, कहां पर है? तमिलनाडु में मौजूद है। इसके अलावा याद रखिएगा एक आप लोग तूतीकोरिन बंदरगाह, आप लोगों ने नाम सुना होगा तूतीकोरिन बंदरगाह का। एक नाम सुना होगा आप लोगों ने एन्नोर बंदरगाह का, एनोर बंदरगाह का नाम आप लोगों ने सुना होगा। ठीक है भैया, सुन लिया। दूसरी बात बताओ, अब देखो जो यहां पर चेन्नई बंदरगाह है तमिलनाडु में है, तूतीकोरिन भी तमिलनाडु में है और एन्नोर भी तमिलनाडु में मौजूद है। जो तूतीकोरिन बंदरगाह है ये है सबसे दक्षिण के अंदर, ये कहां पर है? सबसे दक्षिण में मौजूद है। इसके बाद एन्नोर जो है इसे कहा जाता है इको फ्रेंडली बंदरगाह। इसे क्या कहा जाता है लाडले? इको फ्रेंडली बंदरगाह भी इसे कहा जाता है। जो है मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है, जरूर से याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट मैं बात करूं गणतंत्र दिवस परेड 2022 की सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी के रूप में किस राज्य को चुना गया है? बहुत ही प्यारा सवाल और बहुत ही बेहतरीन सवाल, क्योंकि देखो 2000 जो 2022 की बात करी गई है ये, क्योंकि आपका जो एग्जाम होगा वो वो, वो पिछले सवाल पूछेगा, जैसे कि मान लीजिए 2024 का ही पूछ सकता है, 2023 का ही पूछ सकता है, 2022 का ही पूछ सकता है। लगभग दो या तीन साल की जो है करंट अफेयर से सवाल बिल्कुल पूछे जा सकते हैं। ठीक है, 2022 की यहां पर बात करी गई है और भैया 2022 में जो है यूपी को यहां पर चुना गया था, यूपी को चुना गया था। रेबीज, अरे रेबीज किसके कारण होता है भैया? कुत्ता काट लेगा, कुत्ता काट लिया तो क्या हुआ? रेबीज हुआ। तो जो, जो सॉरी जो रेबीज है, रेबीज किसके कारण होता है? तो लाडले याद रखिएगा विषाणुओं के कारण होता है। ठीक है, विषाणुओं के कारण होता है रेबीज। बिल्कुल संजय भाई का सही है, हिमांशु, हिमांशु, नाजिर खान, संजय, गौरव, गोविंद, गोविंद हेलो सर, हाँ जी हेलो। ठीक है, बिल्कुल सभी का यहां पर सही आंसर आ रहा है, बिल्कुल जबरदस्त तरीके से। अब देखिएगा ये कुछ मनुष्यों के वायरल रोग है और ये किस किस से, किस किस वायरस से होते हैं वो भी आप लोग देखिएगा। जैसे कि जैसे कि लाडली में बात करूं, यहां पर जुकाम हो जाती है अपने को, अरे जुकाम हो जाती है और अब चल भी रहा है, क्यों? क्योंकि उतरती हुई ठंड है, है ना, यानी कि जाती हुई ठंड है और ये जो है कहीं ना कहीं दुखदाई जरूर होती है। जुकाम जो है राइनो वायरस की वजह से होती है। किसकी वजह से? सामान्य जो अपने नॉर्मल जो जुकाम होती है राइनो वायरस की वजह से होती है। चेचक होता है वेरियोला वायरस की वजह से। रेबीज होता है रेबीज लाइसा वायरस की वजह से।
जो हेपेटाइटिस होता है, हेपेटाइटिस ए वायरस की वजह से, हेपेटाइटिस बी वायरस की वजह से और हेपेटाइटिस सी वायरस की वजह से होता है। खसरा की मैं बात करूं तो भैया खसरा रुबेला वायरस की वजह से होता है। पोलियो आप लोग पोलियो वायरस की वजह से होता है। इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा वायरस की वजह से होता है, जिसे क्या कहा जाता है, आरएनए वायरस भी इसे कहा जाता है। आरएनए वायरस भी क्या इसे जो है कहा जाता है। नेक्स्ट इंसेफेलाइटिस हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस की वजह से होता है। मम्मस आप लोगों के पैरामाइक्सो वायरस की वजह से होता है। तो ये जो कहीं ना कहीं आप लोगों के सवाल जो है पूछे जा सकते हैं, स्क्रीनशॉट जरूर से मार लीजिएगा इसका। चलें आगे, चलिए भैया रोलेट एक्ट पारित किया गया था। अरे कब किया गया था? इंपॉर्टेंट लगाना सवाल, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ठोकना भाई, इंपॉर्टेंट लगाना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल। रोलेट एक्ट कब कब लगाया गया, कब लगाया जाता है? सन उन्नीस सौ उन्नीस में लगाया जाता है रोलेट एक्ट। इसे क्या कहा जाता है? ब्लैक एक्ट के नाम से भी इसे जाना जाता है। इसे जो है लाडले ब्लैक एक्ट के नाम से भी रोलेट एक्ट को जाना जाता है। अब आगे मैं बात करूं यहां पर कि प्रश्न संख्या सात बताइएगा। प्रश्न संख्या सात की यहां पर बात करें लाडले कि भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची नगरीय स्थानीय शासन से संबंधित है? तो भैया यहां पर कौन सी अनुसूची हो जाएगी जिसमें नगरीय स्थानीय शासन से संबंधित जो है बात यहां पर कही गई है? तो भैया दीपक सिंह जी बता रहे हैं डी, और नजीर खान डी, गौरव, बिल्कुल सभी आप लोगों का सही आंसर है। आप लोग लगातार कमेंट्स करते रहिए। तो लाडले यहां पर मैं बात करूं कि कौन सी अनुसूची नगरीय स्थानीय स्थान नगरीय स्थानीय शासन से संबंधित है, तो याद रखेंगे बारहवीं अनुसूची है। टोटल अनुसूचियां कितनी है? तो भैया टोटल हमारे पास बारह अनुसूची है। कितनी है लाडले? टोटल हमारे पास साथी बारह अनुसूचियां हैं, जिसकी मैं बात करूं यहां पर प्रथम अनुसूची में क्या कहा गया है? प्रथम अनुसूची में राज्यों के बारे में बताया जाता है। आगे बात करूं कि यहां पर दूसरी में क्या होगा? वेतन के बारे में बताया जाएगा। तीसरी में क्या होगा? विभिन्न पद, जो भी वेतन बता दिया, अब वेतन बता दिया तो शपथ तो ग्रहण करनी है, है ना। इसके बाद चौथी में क्या होगा? राज्यसभा की सीटों का वर्णन है। पांचवी में एससी एक्ट से संबंधित है। छठी में असम, मेघालय, त्रिपुरा से संबंधित है। सातवीं केंद्र और राज्य के बीच बंटवारों से संबंधित है। और आठवीं बाई आठवीं में क्या होगी? भाषाओं का वर्णन है। नौवीं में संपत्ति अधिग्रहण के बारे में यानी कि भूमि सुधार के बारे में बताया जाता है। दसवीं में दसवीं में दस से दस बदल हो गया, सॉरी दल बदल हो गया। ग्यारहवीं में पंचायती राज से संबंधित है। और लास्ट बारहवीं नगरीय निकाय यानी कि चौहत्तरवां संविधान संशोधन से लाडले ये संबंधित है। टोटल कितनी हो गई? बारह अनुसूचियां यहां पर हो जाती है। चलिए नेक्स्ट मैं बात करूं दोस्त प्रश्न संख्या आठ के बारे में कि व्यास सम्मान प्रतिवर्ष किसके द्वारा प्रदान किया जाता है। एक बहुत ही प्यारा सवाल और बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल यहां पर। पहली बात तो भैया व्यास सम्मान जो है, व्यास सम्मान जो है के के बिरला फाउंडेशन की तरफ से दिया जाता है। अगर ये पूछे कि किस क्षेत्र में दिया जाता है तो याद रखिएगा हिंदी साहित्य के क्षेत्र में। किस क्षेत्र में दिया जाता है? हिंदी साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। कितने रुपए मिलते हैं तो ये भी याद रखना, चार लाख रुपए जो है इसमें दी जाती है, प्रोत्साहन राशि दी जाती है, आपको इनाम दिया जाता है। ठीक है सर, मैं ड्राइवर हूं, कैसे तैयारी करूं? भाई ड्राइवर हो तो भी तैयारी करनी पड़ेगी दोस्त, दिन में गाड़ी चलाओ, रात में अपने पढ़ो, यही बात है, है ना। चलिए आगे बात करें, आवर्त सारणी के ऊर्ध्वाधर स्तंभों को क्या कहा जाता है? जो खड़े स्तंभ हैं, बारहवीं क्लास दसवीं क्लास में पढ़ा था हमने, इन्हें क्या कहा जाता है? वर्ग कहा जाता है। क्या कहा जाता है भैया? वर्ग कहा जाता है। इस प्रकार से जो खड़े हुए होते हैं स्तंभ, इन्हें क्या कहा जाता है? वर्ग कहा जाता है। आगे चलिएगा, भारतीय सशस्त्र बलों के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ लगाना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, लगाना भाई वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यहां पर कि भारतीय सशस्त्र बलों के पहले सीडीएस, अरे पहले सीडीएस कौन बने थे? तो भैया याद रखिएगा जनरल बिपिन रावत बने थे, जिनकी एक हेलीकॉप्टर सॉरी हेलीकॉप्टर दुर्घटना में इनकी जो है मौत हो जाती है, शहीद ये हो जाते हैं। आगे चलिएगा, भारत में राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाया जाता है? तो, तो लाडले भारत में राष्ट्रीय समुद्री दिवस, कमेंट कैसे बंद हो गए तुम्हारे आने, कमेंट कैसे बंद हो गए भैया? तो कमेंट करते रहो लगातार। बिल्कुल, अगर हारने से डर लगता है तो जीतने की इच्छा कभी मत रखना दोस्त, ठीक है। जिंदगी में उतार चढ़ाव चलता रहता है। अपने सबसे सफल इंसान वही है जिंदगी में जिसने जिसका लक्ष्य क्लियर है, तुम्हारा टारगेट क्लियर है कि हाँ मुझे होमगार्ड का अब की बार पेपर फाइट करना है, कोई बात नहीं है ना, तो भाई साहब करके ही रहोगे। और अगर लक्ष्य ही क्लियर नहीं है तो भाई साहब कुछ भी नहीं हो सकता फिर, ठीक है। बिल्कुल अपना जो लक्ष्य है वो बिल्कुल टारगेट रखिए, क्योंकि जिंदगी में हारने से अगर डर लगता है तुम्हें तो गिरने की इच्छा, तो सॉरी जीतने की जीतने की इच्छा कभी मत रखना। चलिए, तो यहां पर भारत भारत में राष्ट्रीय समुद्री दिवस ये कब मनाया जाता है? तो लाडले याद रखिएगा ये मनाया जाता है पांच अप्रैल को। कब मनाया जाता है? पांच अप्रैल को मनाया जाता है, बिल्कुल। हाँ, गौरव जी का सही है, अनीता जी गुड आफ्टरनून, ठीक है। चलिए आगे बात करूं मैं यहां पर, अब अप्रैल के कुछ महीने हैं, अप्रैल के जिस मही, अप्रैल के महीनों के कुछ महत्वपूर्ण दिन हैं, जैसे कि एक अप्रैल को उड़ीसा का स्थापना दिवस मनाया जाता है। एक अप्रैल को अप्रैल फूल, अप्रैल फूल भी मनाया जाता है। इसके अलावा एक अप्रैल को अंधता निवारण सप्ताह भी मनाया जाता है।
दो अप्रैल को विश्व आत्मकेंद्रित जागरूकता दिवस भी मनाया जाता है। चार तारीख को खान जागरूकता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाते हैं। पांच तारीख को राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया जाता है। सात तारीख को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, ये याद रखना सात तारीख वाला। दस अप्रैल को विश्व होम्योपैथिक दिवस मनाया जाता है। तो ये हो जाएंगे आप लोगों के अप्रैल महीने के कुछ महत्वपूर्ण दिवस। नेक्स्ट बात करें दोस्त यहां पर कि शुभेंदु भट्टाचार्य और रितेश शाह ने खालिस्तान फिल्म के लिए सड़सठवें फिल्म फेयर 2022 पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ स्क्रीन प्ले का पुरस्कार जीता। तो यहां पर कौन सी फिल्म के लिए जीता था इन्होंने? तो याद रखना सरदार उद्धम फिल्म के लिए, सरदार उद्धम फिल्म के लिए जो है इन्होंने जीता था। नेक्स्ट देखेंगे किस वेद में गायत्री मंत्र है। लगाओ दोबारा से स्टार, लगाओ वापस से स्टार, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, ठीक है, कि किस वेद में गायत्री मंत्र है। टोटल वेद कितने हैं? तो भैया टोटल वेद हमारे पास चार वेद हैं, सामवेद, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। कितने हैं टोटल? चार वेद है। तो गायत्री मंत्र किसमें है? अरे गायत्री मंत्र किसमें है? गायत्री मंत्र है ऋग्वेद के अंदर। गायत्री मंत्र किसमें है भैया? गायत्री मंत्र हो जाएगा आप लोगों के ऋग्वेद में होता है गायत्री मंत्र। ऋग्वेद की मैं बात करूं तो यह सबसे प्रारंभिक वैदिक युग में रचित प्रथम वेद था, यानी कि सबसे प्राचीन जो वेद है कौन सा है? ऋग्वेद है, सबसे प्राचीन और सबसे बड़ा, जिसमें दस पुस्तकों में से एक, एक हजार अट्ठाईस इसमें जो है सूक्त लिखे गए हैं। इसमें लगभग दस हजार पांच सौ बावन क्या है मंत्र है। सामवेद की यहां पर बात करी जाए तो ये सबसे पुरानी जीवित इसमें क्या है धुने हैं और यह पारंपरिक संगीत एवं नृत्य का मूल है। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि सैसे सामवेद और सैसे संगीत, अगर संगीत का उल्लेख पूछा जाए तो किसमें होगा? अरे सैसे सामवेद और सैसे संगीत हो जाएगा। आगे चलिएगा, यजुर्वेद की मैं बात करूं, इसमें जो है यज्ञ जैसे विभिन्न अनुष्ठानों व उनसे जुड़े वैदिक मंत्रों की चर्चा करी गई है, यानी कि यज्ञों में जो भी मंत्र वगैरह बोले जाते हैं, ठीक है, यह से यजुर्वेद और यह से यज्ञ, इस प्रकार से भी आप लोग याद रख सकते हो। यह यह अनिवार्य रूप से एक दिशा निर्देशों की क्या है, एक पुस्तक है, जिसका पालन विभिन्न धार्मिक विभिन्न धार्मिक अनुष्ठानों के दौरान अत्यंत भक्ति के साथ किया जाता है। यानी कि कुल मिला के बात यह है कि यजुर्वेद में क्या है, सभी मंत्रों मंत्रों के बारे में जानकारी मिलती है। अथर्ववेद की मैं बात करूं तो ये जो है दैनिक जीवन में अपनाई जाने वाली प्रक्रियाओं को शामिल किया जाता है और जादू टोने वाला क्या है, ये एक वेद है। काफी बार प्रश्न ये पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से जादू टोने वाला जो वेद है, ये जादू टोना किसमें किया जाता है? याद रखिएगा अथर्ववेद में किया जाता है। सबसे पुराना ऋग्वेद, यज्ञों से संबंधित यजुर्वेद, जादू टोने वाला अथर्ववेद और लास्ट संगीत वाला सामवेद। ठीक है, इस प्रकार से हो जाएंगे टोटल चार वेद।
बैंक ऑफ राजस्थान लिमिटेड का विलय किस बैंक में हुआ था, बताइए। प्रश्न संख्या चौदह कि बैंक ऑफ राजस्थान लिमिटेड का विलय किस बैंक में होता है? तो भैया किस बैंक में होता है? ये होता है आईसीआईसी बैंक के अंदर, आईसीआईसी बैंक में होता है, है ना। और जो बैंक ऑफ राजस्थान लिमिटेड है इसकी स्थापना पूछ ली जाए तो उन्नीस सौ चौरानवे में होती है। इसका जो, जो मुख्यालय है ये हो जाएगा वडोदरा के अंदर। कहां पर है? वडोदरा में होगा इसका मुख्यालय। ये भी आप लोग जरूर से याद रखिएगा। एन ऑटोबायोग्राफी किसकी आत्मकथा है? आने दीजिए कमेंट बॉक्स में आंसर खींच के भाई। देखो बताइएगा एन ऑटोबायोग्राफी किसकी आत्मकथा है, बताइए। प्रश्न संख्या पंद्रह, आंसर करने का जो तरीका है इस पर ऐसे क्या करो, पंद्रह और पंद्रह के आगे उसका आंसर, पंद्रह और पंद्रह के आगे उसका आंसर, ऐसे क्या करो करो। एन ऑटोबायोग्राफी किसकी आत्मकथा है? जी दोस्त बताइएगा एन ऑटोबायोग्राफी जो है किसकी आत्मकथा है? तो एक बहुत ही फेमस नाम जिसका क्या नाम है, जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू की आत्मकथा कौन सी हो जाएगी? एन ऑटोबायोग्राफी होगी जवाहरलाल नेहरू की। गांधी जी की मैं बात करूं तो भैया गांधी जी की आत्मकथा होगी my experiment with truth, my experiment, my experiment with truth, with truth, ये किसकी होगी आप लोगों के? ये हो जाएगी गांधी जी की। नेक्स्ट यहां पर सरदार वल्लभ भाई की कोई भी आत्मकथा यहां पर मौजूद नहीं है। सुभाष चंद्र बोस की मैं बात करूं तो भैया सुभाष चंद्र बोस की एक आत्मकथा है, इनकी एक आत्मकथा है जिसका नाम क्या हो जाएगा? जिसका नाम हो जाएगा एक भारतीय तीर्थ यात्री, एक भारतीय तीर्थ यात्री, एक अधूरी आत्मकथा, एक अधूरी आत्मकथा, ठीक है, एक अधूरी आत्मकथा, ये क्या हो जाएगी? सुभाष चंद्र बोस की आत्मकथा का नाम यहां पर हो जाएगा। यहां पर मैं बात करूं लाडले कि सरदार वल्लभ भाई पटेल, अरे सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि कब दी गई? आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि कब दी गई? तो याद रखिएगा बारडोली सत्याग्रह के दौरान वहां की महिलाओं ने इन्हें जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल की उपा, सरदार की उपाधि दी गई। सरदार वल्लभ भाई पटेल को क्या कहा जाता है? ये है भारत के लौह पुरुष। क्या है भाई? भारत के लौह पुरुष है और इनकी मूर्ति भी बनाई गई है, इनकी मूर्ति भी बनाई गई है। आप लोगों को पता होगा अपने भारत की आन बान शान और एक इज्जत कहां पर है? गुजरात के अंदर। गुजरात में है, जिस गुजरात में नर्मदा नदी के किनारे, गुजरात में नर्मदा नदी के किनारे इनकी जो है मूर्ति है। किस ना, नाम क्या है? Statue of unity, statue of unity है इनकी मूर्ति सरदार वल्लभ भाई पटेल की, गुजरात में नर्मदा नदी के किनारे पर ये मौजूद है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए, पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम क्या थे? प्रधानमंत्री थे। मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट 2022 में किस देश ने न्यूनतम रैंक हासिल करी थी? तो भैया किस देश, कौन सा देश करता है यहाँ पर? दक्षिणी सूडान करता है। ठीक है, आगे चलिएगा। प्रसिद्ध यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल विरूपाक्ष मंदिर, सबसे महत्वपूर्ण सवाल लगाना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे महत्वपूर्ण सवाल कि यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल विरूपाक्ष मंदिर ये कहां पर मौजूद है? तो भैया विरूपाक्ष मंदिर की मैं बात करूं तो ये कहां पर है? हम्पी के अंदर। और हम्पी में भी कहां पर है? हम्पी में भी कहां पर है? कर्नाटक के अंदर। कहां पर है? कर्नाटक हम्पी में ये मौजूद है। और इसे यूनेस्को विश्व धरोहर में कब शामिल किया जाता है? तो ये भी याद रखिएगा लाडले, यूनेस्को विश्व धरोहर में शामिल किया जाता है 1986 के अंदर। 1986 में जो है इसे शामिल किया जाता है। इस मंदिर की विशेषता मैं बताऊं तो ये जो मंदिर है भगवान शिव से संबंधित है, भगवान शिव से संबंधित है ये मंदिर। किस नदी के किस नदी के किनारे है? तो लाडले याद रखिएगा तुंगभद्रा नदी के किनारे, तुंगभद्रा नदी के किनारे ये मौजूद है। अगर आप लोगों से ये पूछा जाए कि किस वास्तुकला शैली में बना हुआ है तो याद रखिएगा द्रविड़ शैली के अंदर। किस शैली में बना हुआ है? द्रविड़ शैली में ये बना हुआ है। ये मंदिर की तस्वीर देख सकते हैं आप लोग। चलें आगे। चलिए दोस्त, खालिस्तान को भारत में सिक्कों की ढलाई करने का एकमात्र अधिकार है। तो बताइए सिक्के कौन बनाता है? आप बोलेंगे कि भैया भारतीय रिजर्व बैंक बनाता है सिक्के तो। अरे नहीं लाडले, बैंक नहीं बनाता सिक्के। सिक्के कौन बनाता है? भारत सरकार के अंडर में आते हैं सिक्के। जो अपने कॉइन्स हैं, एक रुपए का, दो रुपए का, पांच रुपए का, दस रुपए का, ये सारे जो कॉइन्स हैं, कॉइन्स कौन बनाता है? भारत सरकार। भारत सरकार बनाती है। जबकि आरबीआई क्या छापता है? आरबीआई तो नोटों को, नोट, आरबीआई के अंडर में तो क्या है? नोट है, है ना। यहां पर बात करूं दोस्त, मैं आरबीआई के बारे में एक बार छोटी चर्चा कर लेते हैं। काफी बार पूछा जाता है आरबीआई से संबंधित एक पर्सन जो है आप लोगों के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा, एक नंबर का। लिखो आरबीआई की फुल फॉर्म की मैं बात करूं तो भैया लिख लीजिएगा रिजर्व Bank of India, Reserve Bank of India क्या हो जाएगी? आरबीआई की फुल फॉर्म हो जाएगी। आरबीआई की स्थापना कब होती है? 1 अप्रैल 1935 में होती है आरबीआई की स्थापना, ठीक है। 1 अप्रैल 1935 में क्या होती है? आरबीआई की स्थापना होती है। आगे बात करूं मैं, जब इसकी स्थापना हुई थी तब मुख्यालय कहां पर था? अरे तब मुख्यालय कहां पर था? कलकत्ता में था। लेकिन अगर वर्तमान मुख्यालय पूछ ले आप लोगों से तो याद रखिएगा मुंबई हो जाएगा वर्तमान इसका मुख्यालय। अगला पॉइंट ये लिखना कि जब इसकी स्थापना होती है तब इसके प्रथम अंग्रेज गवर्नर लिख लीजिएगा, और कंफ्यूज होते हैं बच्चे, प्रथम अंग्रेज गवर्नर, प्रथम अंग्रेज गवर्नर का नाम लिखना, गवर्नर का नाम लिखना sir Osborne Smith, sir Osborne Smith होंगे क्या इसके प्रथम अंग्रेज गवर्नर। अगला पॉइंट क्या लिखना आप लोग कि भैया प्रथम भारतीय गवर्नर, प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? तो भैया प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? सी डी देशमुख। प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? सी डी देशमुख थे। और लास्ट ये लिखना कि भैया वर्तमान गवर्नर भी बता दो, तो वर्तमान गवर्नर आज तक तो कौन है? शक्तिकांत दास है अभी वर्तमान में। कौन है? शक्तिकांत दास हैं। शक्तिकांत दास से पहले कौन थे? शक्तिकांत दास से पहले कौन थे? उर्जित पटेल थे, नोट जो जब नोटबंदी हुई थी उस समय। आरबीआई जो है, आरबीआई का जो जो राष्ट्रीयकरण कब होता है तो ये लिख लीजिएगा उन्नीस सौ उनचास में होता है आरबीआई का राष्ट्रीयकरण। तो ये सारी जो डिटेल है इन आरबीआई में से एक प्रश्न आपका जरूर पूछा जाएगा, एक नंबर, ठीक है। चलिए एक प्रश्न यहां से बिल्कुल आपका पक्का हो गया। आगे चलेगा प्रश्न संख्या उन्नीस, हेपेटाइटिस इनमें से किससे संबंधित है? हेपेटाइटिस किससे संबंधित है? तो भैया हेपेटाइटिस का मतलब क्या होता है आप लोगों ने आज तक सुना होगा, हेपेटाइटिस हो गया किसकी वजह से होता है? Hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C virus की बीमारी है, किसमें होती है? यकृत यानी कि यकृत यानी कि लीवर, लीवर में सूजन आ जाता है उसे क्या कहा जाता है? हेपेटाइटिस हो गया भाई, ठीक है। चलिए आगे चलिएगा, प्रश्न संख्या 20 यहां पर क्या कहता है दोस्त कि निम्नलिखित में से कौन सा अक्षय ऊर्जा यानी कि नवीकरणीय ऊर्जा का एक उदाहरण है? अक्षय ऊर्जा का उदाहरण कौन सा है? तो भैया अक्षय ऊर्जा का उदाहरण आज के बाद याद रखेंगे साथी आप लोग, सौर ऊर्जा है। क्या हो जाएगा? सौर ऊर्जा हो जाएगा अक्षय ऊर्जा का उदाहरण। आगे चलेंगे, खालिस्तान नववर्ष बोहाग, खालिस्तान नववर्ष बोहाग बिहू, बिहू लो, लोक नृत्य और भव्य भोज का आयोजन करते हुए मनाया जाता है। तो ये जो आयोजन है ये कहाँ मनाया जाता है? तो साथ ही याद रखेंगे ये जो आयोजन है कहाँ पर मनाया जाता है? असमिया के अंदर, क्योंकि असमिया में मनाया जाता है। असम जो बिहू, बिहू की बात आ गई तो बिहू का संबंध कहाँ से हो जाएगा? असम से हो जाएगा बिहू का संबंध। और यह जो ये जो नृत्य है, इन नृत्यों को रोगाली, रोगाली बिहू भी इन्हें कहा जाता है। इन नृत्यों को रोगाली बिहू भी इन्हें कहते हैं। और कब मनाया जाता है? अप्रैल के महीने में, अप्रैल के माह में मनाते हैं, अप्रैल के माह में ये जो है मनाते हैं। ठीक है, तो ये सारी जो डिटेल है आप लोग जरूर से याद रखिएगा। आगे चलेंगे। अब जैसे कि प्रश्न संख्या 22 है कि सही युग्म ज्ञात करो। आप लोगों से सही युग्म पूछ रहा है कि भैया सही युग्म कौन सा है, यहां पर बताइएगा साथी। क्या टिहरी बांध, क्या टिहरी बांध कावेरी नदी पर है क्या? अरे क्या टिहरी बांध कावेरी नदी पर है क्या? तो आप क्या बोलोगे कि नहीं भैया, कावेरी नदी पर तो टिहरी बांध आपका नहीं है। तो कावेरी बांध किस सॉरी टिहरी बांध कहां पर हो जाएगा? टिहरी बांध हो जाएगा आप लोगों के भागीरथी नदी पर। टिहरी बांध कहां पर होगा? भागीरथी नदी पर होगा। पहला ऑप्शन गलत हो गया। दुलहस्ती परियोजना किस नदी पर है? क्या दुलहस्ती परियोजना भागीरथी नदी पर है क्या? तो नहीं भैया, दुलहस्ती परियोजना भागीरथी नदी पर नहीं है, जबकि किस नदी पर है? चिनाब नदी पर है। किस नदी पर है? चिनाब नदी पर यह मौजूद है। शिव समुद्र बांध, अरे शिव समुद्र बांध, जो शिव समुद्र जो बांध है क्या चिनाब नदी पर है क्या? नहीं भैया, ये चिनाब नदी पर नहीं है, ये आप लोगों के कावेरी नदी पर है। कहां पर है? कावेरी नदी पर ये मौजूद है। तो बचा कौन सा? राणा प्रताप सागर परियोजना चंबल नदी पर है। बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मेरा बिल्कुल सही आंसर। जो राणा प्रताप राणा प्रताप सागर जो परियोजना है आप लोगों की, ये कहां पर होगी? चंबल नदी पर है। और ये ये मुख्यतः कहां पर है? राजस्थान के अंदर, मुख्यतः राजस्थान में है। इसका निर्माण कब होता है? 1970 में। इसका निर्माण कब होता है लाडले? ये भी याद रखना, 1970 में होता है इसका निर्माण। आगे चलेंगे, प्रश्न संख्या 23, उस नृत्य का नाम बताइए जिसे वल्लथोल से पुनर्जीवित किया किया था, जिसे वल्लथोल ने पुनर्जीवित किया था, यानी कि वापस से उसमें प्राण डाले थे, तो वो कौन सा हो जाएगा आप लोगों के? कथकली। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? कथकली आप लोगों के हो जाएगा जी। कौन सा होगा लाडले? कथकली यहां पर हो जाएगा। आगे चलिएगा, अंग्रेजों ने बहादुर शाह द्वितीय को देश से निकालकर कहां भेज दिया था? भाई साहब बहुत प्यारा सवाल और बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण सवाल। बात कब की है? बात है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की। और दिल्ली की बात आई तो दिल्ली का जो नेतृत्व किया था बहादुर शाह जफर ने किया था। अंग्रेजों ने जो है इन्हें निकाल कर भेज दिया था और कहाँ भेजा था? आप लोगों ने गाना सुना होगा कि मेरे पिया गए रंगून और वहां से किया है टेलीफोन। अरे यूं ही ना बनते गाने भाई साहब, गाने भी जो है इतिहास से संबंधित है। सुना है क्या गाना, बताओ एक बार। मेरे पिया गए रंगून और वहां से किया है टेलीफोन। तो बहादुर शाह सेकंड को कहाँ भेज दिया था? रंगून भेज दिया था। बहादुर शाह सेकंड को रंगून भेज दिया था। और कहा जाता है कि जो बहादुर शाह सेकंड है, जिन्हें बहादुर शाह जफर के नाम से भी जानते हैं, एक शायराना मिजाज के थे ये बहादुर शाह जफर। काफी काफी सारी जो है इनकी शायरियां थी। इन्हें शाह जफर, बहादुर शाह जफर के नाम से भी जानते हैं। और बासठ वर्ष की आयु में 28 सितंबर अठारह को दिल्ली की गद्दी, दिल्ली की गद्दी पर ये बैठते हैं। बासठ साल के सबसे बूढ़े, ये तो सब, सबसे वृद्ध, सबसे बूढ़े क्या थे, ये शासक थे। ये जो ये जो शासक हैं अपने पिता सम्राट अकबर शाह द्वितीय के उत्तराधिकारी थे। इनके पिताजी का नाम क्या था? अकबर वो वाला नहीं, अकबर दूसरा वाला है ये, अकबर द्वितीय। एक अकबर तो वो है जोधा रानी वाला, जोधा बेगम वाला, है ना, वो नहीं, ये इनके जो पिता हैं अकबर वो दूसरे हैं। उन्हें भारत में अंतिम मुगल सम्राट और अठारह सत्तावन के भारतीय विद्रोह में उनकी भूमिका के लिए याद किया जाता है। अठारह सौ बासठ में उनकी मृत्यु हो गई और लगभग 400 वर्षों तक भारत पर शासन करने वाले मुगल मुगल वंश का अंत भी इन्हीं की मृत्यु के साथ होता है। ठीक है, मुगल वंश की स्थापना कौन करते हैं? तो भैया मुगल वंश की स्थापना किसके द्वारा होती है? तो याद रखिएगा बाबर के द्वारा। कौन करते हैं मुगल वंश की स्थापना? बाबर करते हैं। और खत्म किसके साथ होती है? बहादुर शाह जफर के साथ ही खत्म होती है अठारह सौ बासठ के अंदर। आगे चलेंगे प्रश्न संख्या 25। एरोबिक्स, एरोबिक्स शब्द निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो भैया एरोबिक्स जो है आप लोगों ने सुना होगा, एरोबिक्स के बारे में किससे संबंधित है? तो लाडले याद रखिएगा जिम्नास्टिक से संबंधित है। किससे संबंधित है? जिम्नास्टिक से संबंधित है ये शब्द, जिसका नाम क्या है आप लोगों के एरोबिक्स हो जाएगा। नेक्स्ट चलिएगा, जैसे कि अब ये कुछ खेल है और ये उनसे संबंधित क्या है, कुछ शब्दावलियां हैं। जैसे कि शतरंज में कौन कौन से शब्द हैं अगर पूछ लिया जाए तो गैम्बिट, गैम्बिट शब्द का जो गैम्बिट जो शब्द है वो शतरंज में प्रयोग होता है। गैम्बिट गतिरोध, गैसे गैम्बिट गैसे गतिरोध। Checkmate grand master, grand master तो आप लोगों को याद होगा क्योंकि काफी बार प्रश्न पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से 2023 के ग्रैंड मास्टर कौन है, 2024 के ग्रैंड मास्टर कौन है। क्रिकेट की मैं बात करूं तो भैया इसका तो अपने को सबको पता है, क्रिकेट के तो हैट्रिक, अरे हैट्रिक तीन बार, बाउंसर, मेडन ओवर, खाली over, over the wicket, toss, toss वाला, स्टंप आउट, डायरेक्ट आउट। ठीक है, गोल्फ की मैं बात करूं लाडले तो गोल्फ में होगा ace, blind shot, mulligan, claw grip, grand trap, double eagle. तो ये सारे जो शब्द हैं आप लोगों को बिल्कुल थोड़े थोड़े याद हैं, तो बिल्कुल से आप लोग जरूर याद रखिएगा।
आगे चलेंगे, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में हर साल अंबुबाची मेला आयोजित किया जाता है? एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल। अंबुबाची जो मेला है भैया कहां पर भरता है? असम के अंदर भरता है अंबुबाची मेला। कहां पर? असम में भरता है अंबुबाची मेला, याद रखेंगे। आगे चलिएगा कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति प्रदान करता है? एक वेरी इंपॉर्टेंट सवाल ये भी ये भी याद रखना कि राष्ट्रपति किस संविधान के अनुच्छेद के तहत जो है क्षमा करने की शक्ति है, तो याद रखिएगा अनुच्छेद बहत्तर के अनुच्छेद बहत्तर में बताई गई है कि राष्ट्रपति जो है क्षमादान की शक्ति है राष्ट्रपति के पास, राष्ट्रपति जो है फांसी को भी रुकवा सकता है। आगे चलिएगा, अनुच्छेद तिहत्तर क्या कहता है कि संघ की कार्यकारी शक्ति की सीमा के बारे में बताता है। अनुच्छेद चौहत्तर मंत्री परिषद के लिए प्रदान करता है जो राष्ट्रपति को उनके कार्य में सहयोग करेगा। किसकी सिफारिश पर? प्रधानमंत्री की सिफारिश पर, यानी कि मंत्री परिषद का गठन करता है कौन? प्रधानमंत्री की सलाह पर। छिहत्तर कहता है कि भारत के महान्यायवादी से संबंधित है छिहत्तर। सतहत्तर भारत सरकार के व्यवसाय का संचालन करता है। सतहत्तर में क्या है? भारत संचार, भारत जो है व्यवसाय का, भारत सरकार के व्यवसाय के बारे में बताया गया है। अट्ठाईस की मैं बात करूं लाडले यहां पर कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रदेश प्रादेश या फिर रिट, रिट जारी जो रिट, तो रिट है केवल सार्वजनिक पद धारण करने वाले व्यक्ति के विरुद्ध ही हो सकती है। तो कौन सी रिट यहां पर हो सकती है भैया? तो याद रखिएगा परमादेश। कौन सी रिट हो सकती है? परमादेश यहां पर रिट हो सकती है। ठीक है, बताइए जी। देखो नेक्स्ट यहां पर बात करूं तो भैया रिट जो है कितनी है? पांच प्रकार की है। ठीक है, रिट कितने प्रकार की है लाडले? टोटल यहां पर पांच प्रकार की रिट है। पहले रिट हो जाएगी बंदी प्रत्यक्षीकरण, दूसरी होगी परमादेश, तीसरी हो जाएगी प्रतिषेध, उत्प्रेषण और अधिकार परिच्छेद। टोटल आप लोगों के पांच प्रकार की रिट है, केवल इतना ही आप लोगों से पूछा जाएगा। नेक्स्ट बात करें निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में रडार का मुख्य रूप से उपयोग किया जाता है? तो भैया रडार का मुख्य रूप से उपयोग उपयोग जो है किया जाता है सेना में भी करते हैं, अंतरिक्ष में भी करते हैं, विमान नेविगेशन में भी करते हैं। तो कहां पर किया जाता है लाडले? उपरोक्त सभी में। रडार का प्रयोग किया जाता है सामने से आने वाली वस्तुओं की जानकारी में, यानी कि समुद्रों में जब जब भी कोई जैसे मान लो जहाज चल रहा है और रडार का वहाँ पर प्रयोग किया जाता है, वहाँ पर फ्रीक्वेंसी का प्रयोग किया जाता है रडार के अंदर, तो सेना में भी काम आता है, अंतरिक्ष में भी काम आता है और विमान नेविगेशन में भी ये काम है आता है। रडार के जो लाभ हैं वो क्या क्या हैं देखो, यह वस्तुओं के साथ और गति के बारे में जानकारी प्रदान करके सुरक्षा में सुधार करने में मदद करता है कि सामने कोई वस्तु है कि आप लोग सतर्क हो जाइए, सामने जो है कोई भारी भरकम वस्तु है। यह वस्तुओं के स्थान के बारे में भी जानकारी प्रदान करके संचालन दक्षता में सुधार करने में मदद करता है। बता देता है कि इतने डिस्टेंस पर यह वस्तु लगभग ऐसी कोई वस्तु जो है वो पड़ी हुई है। यह वस्तुओं के स्थान और गति के बारे में जानकारी प्रदान करके स्थिति स्थिति जन्य जागरूकता में सुधार करने में मदद करता है। आगे चलिएगा, प्रश्न संख्या तीस क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान संविधान की तीसरी अनुसूची से संबंधित है। अभी मैंने बताया आप लोगों के कि जो टोटल हमारे पास अनुसूचियां हैं, टोटल कितनी अनुसूचियां हैं हमारे पास, टोटल बारह अनुसूचियां हैं, टोटल बारह अनुसूचियां हैं। और तीसरी में क्या था, तीसरी में था शपथ से संबंधित। तीसरी कौन सी थी, शपथ से संबंधित थी तीसरी आप लोगों के अनुसूची, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट यहां पर बात करें प्रश्न संख्या इकतीस कि रामसर कन्वेंशन निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है। यानी कि रामसर साइट के बारे में यहां पर पूछा गया है लाडली कि रामसर जो कन्वेंशन है निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से यह है संबंधित है। तो याद रखिएगा रामसर जो कन्वेंशन है आप लोगों के आर्द्र भूमि संरक्षण से, किससे, आर्द्र भूमि संरक्षण से संबंधित है क्या, रामसर कन्वेंशन यानी कि रामसर साइट। आगे चलिएगा, दाचिंगम राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है। दाचिंगम और सबसे इंपॉर्टेंट लगाना इसको, दाचिंगम जो है, दाचिंगम कहां पर है, तो भैया दाचिंगम आप लोगों के जम्मू कश्मीर में मौजूद है, आज के बाद याद रखेंगे। दाचिंगम कहां होगा, जम्मू कश्मीर में होगा दाचिंगम। अब यहां पर बात करूं मैं जम्मू कश्मीर के बारे में, तो जम्मू कश्मीर का याद रखना, एक तो हो जाएगा सलीम अली और किश्तवाड़ा, सलीम अली और किश्तवाड़ा हो जाएंगे। केरल में होगा एराविकुलम, पेरियार, अन्नामुड़ी और साइलेंट वैली। वापस से बोलेंगे मेरे साथ, एराविकुलम, पेरियार, अन्नामुड़ी और साइलेंट वैली। आगे होगा सिक्किम का, सिक्किम का काफी फेमस है कंचनजंगा। कंचन कंचनजंगा जो है राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है, सिक्किम में है। उत्तराखंड का गंगोत उत्तराखंड का गंगोत्री, जिम कार्बेट, नंदा देवी, राजाजी, फूलों की घाटी। वापस से बोलेंगे गंग उत्तराखंड का गंगोत्री, गंगोत्री, जिम कार्बेट, नंदा देवी, राजाजी और फूलों की घाटी, ये हो जाएंगे कहां पर है, उत्तराखंड के राष्ट्रीय उद्यान है।
आगे चलिएगा, भारत में खालिस्तान को जीएसटी लागू किया गया। भाई साहब जीएसटी, ठीक है, बताइए जीएसटी कब लागू किया गया? तो भैया जीएसटी लागू होती है 1 जुलाई 2017 को। 1 जुलाई 2017 को होती है जीएसटी लागू। फुल फॉर्म क्या है? Goods and service tax. Goods and service tax क्या हो जाएगी इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा जाता है? तो याद रखिएगा 101वां संविधान संशोधन के तहत जो है जीएसटी जोड़ी जाती है। असम जो है जीएसटी बिल को मंजूरी देने वाला पहला राज्य बना है। मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल, सभी जो पॉइंट्स हैं काफी महत्वपूर्ण है। पहला पहला राज्य असम। ओडिशा जो है जीएसटी बिल को मंजूरी देने वाला सोलहवां राज्य बना। सोलहवां राज्य, पहला राज्य कौन सा बना? पहला राज्य असम बना। सोलहवां राज्य कौन सा बना? ओडिशा बना। जीएसटी को लागू करने के लिए 16 राज्यों की मंजूरी जो है आवश्यकता थी। जीएसटी का जो नारा है one nation one tax one market. नारा क्या है? वन नेशन वन टैक्स और वन मार्केट। वस्तु और सेवा कर खुदरा विक्रेताओं के लिए कोई अन्य व्यय नहीं होगा और इसलिए यह प्रच्छन्न कर भी है। जीएसटी ने वस्तुओं और सेवाओं के वर्गीकरण से संबंधित विवादों को हल किया। जीएसटी के तहत वर्तमान में वस्तुओं और सेवाओं पर कहीं कहीं पर 0%, 5%, 12%, 18% और 28% जो है टैक्स लगाया जाता है। और यह जो कर है किस प्रकार का कर है? तो याद रखिएगा यह एक अप्रत्यक्ष कर है। किस प्रकार का कर है लाडले? अप्रत्यक्ष कर है, इनडायरेक्ट टैक्स। आगे चलिएगा, सूर्यधार झील निम्न निम्नलिखित में से किस राज्य में मौजूद है? तो भैया सूर्यधार जो झील है आप लोगों के, ये किस राज्य में मौजूद है? आने दीजिए कमेंट बॉक्स में आंसर खींच। लाडले सूर्यधार जो झील है आप लोगों के कहां पर मौजूद है? तो भैया सूर्यधार जो झील है ये हमारे उत्तराखंड में मौजूद है। कहां पर? उत्तराखंड में मौजूद है आप लोगों के सूर्यधार झील। आगे चलिएगा, जैसे कि मैं बात करूं यहां पर, अब जो सबसे बड़ी झील है, सबसे बड़ी जो झील है जिसका नाम क्या होगा? बेम्बनाड झील, ये कि जो कि कहां पर है आप लोगों के केरल में मौजूद है। सबसे लंबी का बात करूं तो बेम्बनाड हो जाएगी, ये भी केरल में मौजूद है। सबसे बड़ी मीठे पानी की जो झील है वुलर झील, जो कि जम्मू कश्मीर में मौजूद है। सबसे लंबी लवण यानी कि खारे पानी की झील, सबसे लंबी खारे पानी की झील चिल्का झील जो कि उड़ीसा में है। सबसे ऊंची झील चोलमू झील जो कि आप लोगों के सिक्किम में है। सबसे बड़ी कृत्रिम झील जो कि अपर झील है मध्य प्रदेश में। और सबसे बड़ी अंतर्देशीय जो खारे पानी की झील है सांबर झील, सबसे बड़ी है राजस्थान में। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या 35 देखें कि निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु या फिर बैक्टीरिया दूध को दही में परिवर्तित कर देता है। एक नॉर्मल सा प्रश्न है लेकिन काफी महत्वपूर्ण है। तो भैया बताइएगा, लैक्टिक एसिड जो है, लैक्टिक अम्ल जो है दूध को दही में चेंज कर देता है, लैक्टिक एसिड। ठीक है, काफी बार ये प्रश्न जो है पूछ लिया जाता है। डीआरडीओ ने हाल ही में सफलतापूर्वक प्रलय, आप लोगों ने नाम सुना होगा प्रलय मिसाइल का, ठीक है, एक या दो साल पहले की बात है, प्रलय मिसाइल का नाम सुना होगा। इसका पहला परीक्षण किया गया था और यह ये किस प्रकार की मिसाइल थी? तो यह सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल थी। सतह से सतह पर मार करने वाली क्या थी लाडले? मिसाइल थी। आगे बात करूं मैं राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या। अरे राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या नॉर्मल सा पर्सन है भैया, ढाई सौ होती है। कितनी होती है? ढाई सौ होती है अधिकतम सदस्य संख्या। राज्यसभा की मैं बात करूं तो यह अनुच्छेद अस्सी में, अस्सी में आती है। राज्यसभा एक स्थायी सदन है, स्थायी सदन है और अधिकतम संख्या कितनी है इसकी? ढाई सौ है। वर्तमान में, सॉरी ये पहले की बात है, है ना, वर्तमान को छोड़ो इसको, ये ढाई सौ है। वर्तमान में कुल सदस्यता कितनी हो जाएगी? दो सौ पैंतालीस है, लेकिन हर दूसरे वर्ष एक तिहाई जो सदस्य इसके सेवानिवृत्त होते रहते हैं। प्रत्येक तीसरे वर्ष जो शुरुआत में नए चुनाव और राष्ट्रपति के नामांकन से उन खाली सीटों को भरा जाता है जो खाली हो जाती है, यहां पर जैसे कि बताया गया है। राज्यसभा में एससी और एसटी के लिए कोई सीट आरक्षित नहीं है। एससी एसटी के लिए यहां पर कोई भी रिजर्वेशन नहीं है राज्यसभा के अंदर। आगे बात करें जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल छह वर्ष का होगा और कुल दो सौ अड़तीस सदस्य एकल हस्तांतरित मत द्वारा चुने जाएंगे। साहित्य, विज्ञान, कला और सामाजिक सेवा के क्षेत्र में विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव बारह वाले बारह सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है और इन बारह सदस्यों को कहा, क्या कहा जाता है? एंग्लो इंडियन कहा जाता है इन बारह सदस्यों को। आगे चलिएगा, प्रसिद्ध सूर्य मंदिर यानी कि सन टेम्पल, प्रसिद्ध सूर्य मंदिर यानी कि सन टेम्पल ये कहां पर मौजूद है? तो लाडले बताइएगा कहां पर मौजूद है? मदुरई, मथुरा, कोणार्क या फिर कालीकट। आने दो कमेंट बॉक्स में आंसर भैया कि प्रसिद्ध सूर्य मंदिर यानी कि जो सन टेम्पल है आपके, ये कहां पर मौजूद है? तो याद रखिएगा कोणार्क के अंदर, कोणार्क में मौजूद है क्या? सन टेम्पल। अगर मैं यहां पर सन टेम्पल के बारे में बात करूं तो इसका निर्माण कब होता है? बारह सौ पचास ईस्वी में होता है इसका निर्माण। इसे ब्लैक पैगोडा भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। इसे क्या कहा जाता है? ब्लैक पैगोडा भी इसे कहा जाता है। और उन्नीस सौ चौरासी में, उन्नीस सौ चौरासी में जो है इसे यूनेस्को विश्व धरोहर में शामिल कर लिया गया था। यूनेस्को विश्व धरोहर में, यूनेस्को, यूनेस्को, यूनेस्को विश्व धरोहर में इसे शामिल कर लिया जाता है सन उन्नीस सौ चौरासी के अंदर। आगे देखिएगा, अब भारत के जो परम, जो प्रसिद्ध मंदिर हैं जो काफी बार पेपर में पूछे जाते हैं, कौन कौन से हैं? पहले नंबर पर याद रखना भगवान वेंकटेश्वर मंदिर जो कि आप लोगों के आंध्र प्रदेश में मौजूद है। दूसरे नंबर पर महाबोधि मंदिर जो कि बिहार में मौजूद है। सोमनाथ मंदिर और मोस्ट इंपोर्टेंट मंदिर, सोमनाथ मंदिर और मोस्ट इंपोर्टेंट मंदिर गुजरात में मौजूद है। द्वारकाधीश मंदिर गुजरात में है। वैष्णो देवी मंदिर जम्मू कश्मीर में मौजूद है। आगे चलेंगे, अमरनाथ मंदिर जम्मू कश्मीर में मौजूद है। विरूपाक्ष मंदिर, विरूपाक्ष मंदिर कर्नाटक हम्पी में मौजूद है। गोमतेश्वर मंदिर कर्नाटक, पद्मनाभ स्वामी मंदिर ये ये हो जाएगा केरल के अंदर। खजुराहो के मंदिर, स्टार लगाना खजुराहो मंदिर के बारे में, मध्य प्रदेश में मौजूद है। सिद्धि विनायक महाराष्ट्र में है। कोणार्क सूर्य मंदिर उड़ीसा में है। सिद्धि विनायक मंदिर महाराष्ट्र में काफी फेमस है, गणेश जी का मंदिर, ठीक है। आगे चलेंगे, जगन्नाथ मंदिर उड़ीसा में है, स्टार लगाओ। स्वर्ण मंदिर पंजाब में है, स्टार लगाओ। रामनाथ स्वामी मंदिर तमिलनाडु में है। मीनाक्षी मंदिर, रंगनाथ स्वामी मंदिर और बृहदेश्वर मंदिर, ये जो तीनों चारों मंदिर है आपके तमिलनाडु में मौजूद है। राजगोपाला स्वामी मंदिर और नटराज स्वामी मंदिर ये भी कहां पर है? तमिलनाडु में ही ये मौजूद है। काशी विश्वनाथ मंदिर यूपी में है। बद्रीनाथ मंदिर उत्तराखंड में है। यमुनोत्री और गंगोत्री ये दोनों भी कहां पर है? ये दोनों भी उत्तराखंड में मौजूद है, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट बात करें प्रश्न संख्या 39 कि निम्नलिखित में से किस अम्ल को एक्वाफार्टिस के नाम से जाना जाता है? एक्वाफार्टिस के नाम से किसे किसे जाना जाता है? तो याद रखिएगा लाडले, नाइट्रिक एसिड को। किसे जाना जाता है? नाइट्रिक एसिड को जाना जाता है एक्वाफार्टिस के नाम से। यहां पर मैं बात करूं हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी कि H C L, H C L बोल सकते हो या फिर आप लोग इसे म्यूरिएटिक एसिड भी बोल सकते हो, या फिर आप लोग इसे म्यूरिएटिक एसिड भी बोल सकते हो, म्यूरिएटिक एसिड भी आप लोग इसे बोल सकते हो। सल्फ्यूरिक एसिड को क्या कहा जाता है? हाइड्रोजन सल्फेट कहा जाता है। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन सल्फेट इसे कहा जाता है, जिसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा? H two S O four, H two S O four होगा इसका फॉर्मूला। आगे देखिएगा यहाँ पर टार्टरिक एसिड है। टार्टरिक एसिड जो है किस किस में पाया जाता है? तो भैया खट्टे पदार्थों में पाया जाता है, खट्टे पदार्थों में पाया जाता है, ठीक है। खट्टे पदार्थों में जैसे कि केला, भैया केले में भी पाया जाता है। इसके अलावा अंगूर हो गया, अंगूर के अलावा इमली हो गया, इनमें सभी में पाया जाता है क्या? Tartaric acid. इसमें क्या होता है? कार्बनिक अम्ल होता है। क्या होता है भैया? कार्बनिक अम्ल होता है। और कार्बनिक अम्ल का जो फॉर्मूला है C four H six O six, C four H six O six हो जाएगा इसका फॉर्मूला। बोलिएगा। चलिए लास्ट प्रश्न आज की क्लास का भैया, कि लास्ट प्रश्न क्या कहता है? एड्स। एड्स रोग मानव शरीर की किस तंत्रिका, किस किस तंत्र को प्रभावित करता है? बताइएगा। एड्स रोग मानव शरीर की किस तंत्र को प्रभावित करता है? तो यहां पर इसका सही आंसर हो जाएगा प्रतिरक्षा तंत्र को यह प्रभावित करता है। एड्स की फुल फॉर्म पूछे आप लोगों से तो याद रख लीजिएगा, acquired acquired immuno acquired immuno deficiency deficiency syndrome, deficiency syndrome होगी इसकी full form. Acquired acquired immuno deficiency syndrome हो जाएगी इसकी फुल फॉर्म। ये लीजिए दोस्त, क्लास आपकी बिल्कुल समाप्त हो चुकी है। एक बार आप लोग कमेंट बॉक्स में ये बता दीजिएगा कि टोटल 40 प्रश्नों में से आप लो, आप लोगों ने कितने कितने सही का जवाब दिया है। एक बार सभी दोस्त कमेंट बॉक्स में क्लास खत्म होने के बाद वापस से आके जवाब दीजिएगा। बिल्कुल मनीष भाटी जी गुड आफ्टरनून दोस्त, दीपक सिंह, भूरा सिंह, गौरव, नज़ीर, ठीक है, अनिता रानी, कपिल शर्मा, ठीक है भाई। चलिए, और जिस और जिन दोस्तों ने अभी तक अभी तक अगर कोर्स परचेज नहीं किया है तो आप लोग ज़रूर से एक ज़ीरो से हीरो वाला जो बैच है आप लोग यहाँ पर परचेज कर सकते हैं। मात्र साढ़े तीन सौ रुपये में आपको जो है एक दमदार तैयारी आपको देखने को मिलेगी होम गार्ड्स के लिए, ठीक है। तो ज़रूर से जाइए, एप्लीकेशन को Download कर लीजिए, last exam last exam application को आप लोग ज़रूर से Download कर लीजिएगा, ठीक है दोस्त। बाकी मुलाकात करते हैं आप लोगों से कल शाम तीन बजे। आपको मेरा इंतज़ार रहेगा, मुझे तुम्हारा इंतज़ार रहेगा, ठीक है लाडले। चलिए क्लास की समाप्ति करते हैं दोस्त यहाँ पर, बाकी मुलाकात करते हैं आप लोगों से एक नेक्स्ट क्लास के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।